Hello friends, welcome in your channel your daily needs. Friends, Navratri में नौ दिन का व्रत करके हम सभी माता को प्रसन्न करते हैं। हम अपने हिंदू धर्म के अनुसार व्रत भी रखते हैं और व्रत को रखने के बाद जो खाना बनाते हैं उसमें सब्जी बनाते समय ज़्यादातर प्याज और टमाटर नहीं होने के कारण ऐसा हमें लगता है कि ग्रेवी में वो टेस्ट नहीं आ रहा। तो प्याज लहसुन के बिना यदि आप अच्छी ग्रेवी बनाना चाहते हैं, tasty ग्रेवी बनाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है ये मैं बताने जा रही हूँ। तो इन tips को ध्यान से सुनें। व्रत के दिनों में जब आप प्याज लहसुन का यूज़ नहीं करते हैं, उन दिनों में भी आप अपनी ग्रेवी को tasty और गाढ़ी कैसे बना सकते हैं, इसके लिए मैं आपको कुछ tips दे रही हूँ। यदि आप सब्जी की तरी को गाढ़ा करते हैं तो गाढ़ा करने के लिए टमाटर की ग्रेवी के साथ आटा या मैदा डालें। बस आटे या मैदे को डालते समय आपको हल ये बात ध्यान रखनी है कि मिलाने से पहले इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लें। देखिए आपकी सब्जी गाढ़ी बनेगी और ग्रेवी का स्वाद भी पहले से कुछ अलग होगा। अब टिप नंबर दो की तरफ चलती हूँ मैं। टिप नंबर दो में आप कद्दू या हरे पेठे को उबालकर ग्रेवी तैयार करें। कद्दू या हरे पेठे की ग्रेवी से सब्जी का स्वाद बढ़ाया जा सकता है और सब्जी की जो ग्रेवी है वह गाढ़ी भी और रहती है और tasty भी रहती है। टिप नंबर थ्री, यदि आप सब्जी को गाढ़ा करना चाह रहे हैं, आपने ग्रेवी बना ली है, सब्जी बना ली है और आपको ग्रेवी बहुत पतली लग रही है, तो इस स्थिति में आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। आपको दो चम्मच बेसन को अच्छी तरह से भून लेना है खुशबू आने तक, और बेसन को पानी के साथ अच्छी तरह भुने हुए बेसन को पानी के साथ अच्छी तरह से फेंटिए, गाढ़ा गाढ़ा सा बेसन कर लीजिए और उसे ग्रेवी में डाल दीजिए और थोड़ी देर पकाइए। आपकी ग्रेवी अच्छी थिक हो जाएगी और सब्जी का टेस्ट पहले से और ज़्यादा बढ़ जाएगा। टिप नंबर थ्री, यदि आपके पास बेसन नहीं है तो आप सूखे ब्रेड के पीस क्रश करिए और उन्हें ग्रेवी में डाल दीजिए। इससे ग्रेवी गाढ़ी होगी, थिकनेस बढ़ जाएगी और सब्जी का स्वाद भी बढ़ेगा। नेक्स्ट टिप की ओर बढ़ते हैं। यदि आपके पास बेसन भी नहीं है, भूनने का टाइम नहीं है, तो आप आलू को कद्दूकस करके सब्जी में डाल दीजिए। इससे ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी। आलू आपके उबले हुए होने चाहिए। आलू उबले अक्सर हमारे फ्रिज में हम उबाल कर ही रखते हैं कि आवश्यकता पड़ने पर उनको तुरंत यूज़ कर सकें। तो इस स्थिति में उबले हुए आलू को उठाइए, उसे कद्दूकस कीजिए और ग्रेवी में डाल दीजिए। इस टिप का उपयोग आप यदि सब्जी में नमक ज़्यादा हो गया हो तो भी कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप अदरक और शलगम के गाढ़े पेस्ट का भी उपयोग करके ग्रेवी तैयार करेंगे तो वह tasty बनेगी। तो ये छोटे-छोटे से tips थे जो व्रत के दिनों में जब आप प्याज लहसुन का उपयोग नहीं करते हैं तो आपकी ग्रेवी को tasty और गाढ़ा बनाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इन tips का यूज़ कीजिए। इनमें से कौन सी tips आपको, आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। इसी तरह की tips लेकर मैं आपके लिए आती रहूँगी। Bye bye.